Hello everyone, you all are watching iaspcssimplified। और chemistry जो मेरी Ghatnachakra की सीरीज चल रही है उसमें मैंने 6 चैप्टर ऑलरेडी करा रखा है। नॉन मेटल की कार्बन एंड इट्स कंपाउंड को ऑलरेडी फिनिश कर रखा है। Hydrogen एंड इट्स कंपाउंड को अभी स्टार्ट करने जा रहा हूँ, ठीक है ना। इससे पहले मैंने 6 चैप्टर जो कराया है आप जाकर के वन बाई वन देख सकते हो अगर आप नए जुड़े हो या फिर उसको नहीं देखे हो तो, ठीक है। चलिए Hydrogen एंड इट्स कंपाउंड में चलते हैं डायरेक्ट। हमारा रिवर्स इंजीनियरिंग चलता है हमेशा, हमेशा से याद ही होगा। पहले क्वेश्चन के थ्रू कंसेप्ट पे चलेंगे। क्वेश्चन नंबर 1 कह रहा है an element X has 4 electrons in its outermost orbit, what will be the formula of its compounds with hydrogen। देखिए कह रहा है एक एलिमेंट X है, ठीक है ना, उसके आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन में 4 है, मतलब 4 क्या है, 4 बॉन्ड्स बना सकता है, ठीक है ना। तो 1 2 3 4, ठीक है, कुछ भी मान सकते हैं आप, X मान लीजिए, Y मान लीजिए, कोई भी एलिमेंट है। Hydrogen के पास एक इलेक्ट्रॉन होता है, ठीक है ना, तो वो एक के साथ ही शेयर कर पाएगा। पहला Hydrogen, दूसरा Hydrogen, तीसरा Hydrogen, चौथा Hydrogen, ठीक है ना, यही शेयर कर पाएगा। तो वो क्या बन रहा है, XH4 बनेगा। इसमें कोई परेशानी हुआ क्या? बहुत ही बेसिक सवाल, कोई प्री सेकेंडरी लेवल का आदमी भी बना देगा इसको, ठीक है ना। XH4 बनेगा, ठीक है ना, तो हमारा आंसर डी हो जाएगा। अच्छा, ये 43rd BPSC prelims 1999 में पूछा गया क्वेश्चन है। बहुत लोगों को लगा होगा टफ, लेकिन ये क्वेश्चन टफ नहीं था, ठीक है ना। चलिए अब चलते हैं according to weight the percentage of hydrogen in water is, तो पूछ रहा है कि वेट के अकॉर्डिंग परसेंटेज कितना होगा Hydrogen का इन वाटर H2O में, ठीक है। चलिए समझते हैं। पहले तो आप H2O का कॉन्फ़िगरेशन समझ लीजिए, H2O का, ठीक है ना। Hydrogen का 2 है तो इसकी atomic mass gram per mole, mole हो जाएगा 2, प्लस ऑक्सीजन का होता है 16, ठीक है ना, तो 2 प्लस 16 टोटल हो गया, that is 18 gram per mole, ठीक है ना। अब नंबर ऑफ Hydrogen इसमें कितना एटम्स हैं, तो 2 हैं, ठीक है ना। अगर हम लोग परसेंटेज की बात करें, क्या पूछ रहा है, percentage of hydrogen in water, percentage of, अगर वेट के अकॉर्डिंग बात करें और उसमें परसेंटेज ऑफ Hydrogen की बात करें, ठीक है ना, तो देखिए 2 Hydrogen है, आउट ऑफ टोटल कितना हो गया, टोटल ग्राम पर मोल 18 हो गया, इंटू 100 हो गया, ठीक है ना। इसको सॉल्व कीजिएगा तो ये आ जाएगा आपको 11.11, ठीक है ना। आसान क्वेश्चन है, बस घबराना नहीं है इन चीज़ों को देख के, बिल्कुल घबराना नहीं है, क्वेश्चन बहुत आसान है, ठीक है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 3 पे। थर्ड कह रहा है 1 mole of hydrogen gas burns in excess of oxygen. एक मोल Hydrogen गैस को हम लोग बर्न किए बहुत ज़्यादा ऑक्सीजन सप्लाई करके, तो उसमें 290 kilo joule of heat produce हुआ, ठीक है ना, 290 किलो जूल हीट प्रोड्यूस हुआ। अब कह रहा है what is the amount of heat produce when 4 gram of hydrogen gas is burned under the same condition. मतलब एक मोल, ठीक है ना, एक मोल मतलब एक यूनिट मॉलिक्यूलर मास, ठीक है ना। तो आपको पता है ना, तो वन मोल और 1 यूनिट हम इसको मान के चलते हैं। Hydrogen क्या होता है, हमेशा Hydrogen H2 में एग्जिस्ट करेगा, तो ये 2 ग्राम हो जाएगा, ठीक है ना। 1 ग्राम में 1 मोल, that is 2 ग्राम में इसमें एनर्जी मिल रहा है आपको कितना, 290 किलो जूल। तो 290 किलो जूल 2 ग्राम में बन रहा है, मतलब प्रोड्यूस हो रहा है, ठीक है ना। तो 4 ग्राम में कितना हो जाएगा, तो सिंपल बेसिक मैथ्स, तो ये हो जाएगा 290 इंटू 2, ये हो जाएगा आपका 580 किलो जूल, ठीक है ना। तो हमारा आंसर सी हो जाएगा। ये क्वेश्चन आपको पूछा गया है IAS prelims 1994 में। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 4 पे, कह रहा है burning of hydrogen produce. Hydrogen को जब बर्न करेंगे तो क्या प्रोड्यूस होगा, तो H2O water produce होता है, ठीक है ना। Hydrogen गैस होता है ना, वो हाईली फ्लेमेबल गैस होता है, ठीक है ना। जब उसको हम लोग एयर में बर्न करते हैं तो बहुत ही वाइड रेंज का कॉन्सेंट्रेशन बनता है, लगभग 4% से लेके 75% बाय वॉल्यूम, ठीक है ना। Hydrogen gas can not burn in absence of air, जब तक एयर रहेगा तभी वो बर्न कर सकता है, ठीक है ना। लेकिन अगर हम उसको एयर के साथ बर्न करेंगे ना तो वो वाटर प्रोड्यूस करता है, ठीक है ना। बहुत बेसिक क्वेश्चन होगा भी, ये bpsc prelims 2005 में पूछा गया है। Which one of the following fuel cause minimum air pollution, question number 5 है। ऐसा कौन सा फ्यूल है जो बहुत मिनिमम एयर पॉल्यूशन क्रिएट करता है, तो वो है आपको Hydrogen. देखिए अभी Hydrogen पे काफ़ी वो खोज चल रहा है, ठीक है ना। Hydrogen कैसे हम एक्सट्रैक्ट करेंगे एटमॉस्फेयर से, कैसे वाटर से Hydrogen को अलग करके हम उसको एज अ फ्यूल यूज़ करेंगे, तो ये क्या होता है, काफ़ी कम वो प्रोड्यूस करता है पॉल्यूशन, ठीक है ना। Hydrogen जो होता है वो प्योरेस्ट कंबशन फ्यूल है, ठीक है, जो कि जल सकता है, वो उसमें सबसे प्योरेस्ट है ये। इसको बर्न करने पे वाटर जनरेट होता है, ठीक है ना। जबकि कोल को, केरोसिन को या ऑयल या डीजल को अगर आप बर्न करते हैं ना, या फॉसिल फ्यूल को, तो कार्बोनिक फ्यूल हो जाता है वो। कार्बोनिक फ्यूल होने का मतलब इसमें कार्बन डाइऑक्साइड इमिट होगा। कार्बन डाइऑक्साइड तो आपको पता ही होगा, जब कार्बन डाइऑक्साइड इमिट होता है तो वहाँ पे ग्लोबल वार्मिंग, जब CO2 emit होगा ना एटमॉस्फेयर में, तो वहाँ पे ग्लोबल वार्मिंग का कंडीशन डेवलप हो जाता है, ठीक है ना। क्यों? क्योंकि ग्लोबल एवरेज टेम्परेचर जो है वो अर्थ एटमॉस्फेयर में बढ़ जाता है, जिसकी वजह से हीट ट्रैपिंग और बढ़ता है, जिसके कारण ग्लेशियर पिघलता है, जिसके कारण फ्लड्स आता है, ठीक है ना। जिसकी वजह से जो कोस्टल रीजन पे जो कंट्रीज है वो अंदर जा रहे हैं, मीन सी लेवल बढ़ रहा है, ठीक है ना। याद रखना इन चीज़ों को, सारा सीक्वेंस ही है, ठीक है ना। चलते क्वेश्चन नंबर 6 पे। क्वेश्चन नंबर 6 क्या कह रहा है, heavy water is a type of, heavy water जो है वो क्या है एक तरीके का, तो देखिए हेवी वाटर को कूलेंट में भी यूज़ करते हैं, बिल्कुल करते हैं न्यूक्लियर रिएक्टर में, और इसको मॉडरेटर की तरह भी यूज़ करते हैं। तो हेवी वाटर जो होता है वो coolant as well as moderator है, ठीक है ना। बढ़िया क्वेश्चन था, लेकिन डिजाइन इसको खराब से किए, इसीलिए यहाँ पे सारा का सारा ऑप्शन कट जाएगा, ठीक है ना, क्योंकि यहाँ पे ऑप्शन में मोर देन वन नहीं है, ए एंड बी नहीं है, ठीक है ना। क्वेश्चन पूछा गया यूपीपीसीएस प्रीलिम्स 1993 में। यूपीपीसीएस का कोई भी क्वेश्चन होता है ना, उसकी स्टैंडर्ड काफ़ी अच्छी होती है, मैंने देखा है, खासकर एंशिएंट मेडाइवल वाला जो सेक्शन होता है उनका काफ़ी बहुत ही बेहतरीन बनाते हैं वो। यही अगर देख लें हम अगर bpsc की, तो वो डायरेक्ट वन लाइनर देते हैं और कट ऑफ 113 चला जाता है 115, ठीक है।
चलिए कुछ जान लेते हैं। हेवी वाटर जो होता है इसको DTO कहते हैं और इसको ड्यूटेरियम कहते हैं, ड्यूटेरियम ऑक्साइड, जिसको यूज करते हैं एज ए मॉडरेटर और कूलेंट दोनों की तरह। कहाँ पे? तो न्यूक्लियर रिएक्टर में। याद रखिएगा न्यूक्लियर रिएक्टर में ऐसा क्यों कर पाते हैं, तो ये क्या होता है ना, स्लो डाउन कर देता है न्यूट्रॉन को effectively. Mainly bombardment of neutron ही करते हैं हम न्यूक्लियस पे, या कोलिजन्स करते हैं जिसमें हम लोग न्यूक्लियर रिएक्टर्स में, तो उसको स्लो डाउन करना होता है, उसको अस्थिर करना होता है। जैसे वो स्लो डाउन हो जाएगा ना तो मल्टीपल फिजन मल्टीपल फ्यूजन नहीं होगा, ठीक है ना। इससे क्या होगा हाँ अब चलिए, ड्यूटेरियम क्या है, एक आइसोटोप है Hydrogen का जिसके पास न्यूट्रॉन एंड प्रोटॉन होता है, ठीक है ना। ड्यूटेरियम और heavy hydrogen reacts with oxygen to form deuterium oxide. Oxygen के साथ रिएक्ट करके ड्यूटेरियम ऑक्साइड फॉर्म करता है, इसको DTO कहते हैं। इसको हेवी वाटर भी कहा जाता है। नॉर्मल वाटर को H2O कहते हैं, ठीक है ना। अच्छा, नॉर्मल वाटर को भी हम यूज कर सकते हैं as a moderator as well as coolant in nuclear reactor, ठीक है ना, याद रखिएगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे, करता है 7 पे, the chemical formula of heavy water. Heavy water का केमिकल फार्मूला क्या है, सबको पता है, DTO है। ये क्वेश्चन झारखंड PCS prelims 2003 में पूछा गया है, ठीक है ना। चलिए क्वेश्चन नंबर 8 पे देखते हैं, कहता है the chemical formula of heavy water is, question number 8 है, chemical formula for heavy water is, बिल्कुल DTO होगा। ये क्वेश्चन 66 bpsc prelims री एग्जाम कहने का मतलब है पेपर लीक, ठीक है ना। चलिए क्वेश्चन नंबर 9 देखते हैं, the substance used as moderator and a coolant both in nuclear reactor same. एक तो आप ऑर्डिनरी वाटर भी यूज कर सकते हो और हेवी वाटर भी यूज कर सकते हो। याद रखिएगा अगर bpsc में ये क्वेश्चन पूछता है तो ऑप्शन ई पे टच करना है, ठीक है ना। चलिए और क्वेश्चन नंबर 10 देखते हैं, what is the heavy water. Heavy water है क्या, तो ये है आपको ऑक्सीजन प्लस हेवी Hydrogen, ठीक है ना, क्लियर है ना। Oxygen plus heavy hydrogen. Heavy कहने का मतलब देखिए कोई भी Hydrogen हेवी होगा ना, तो ये Hydrogen किस किस फॉर्म में मिलता है, 1 1 Hydrogen, 1 2 Hydrogen, 1 3, ठीक है ना। तो याद रखिएगा mass number 1, mass atomic mass 2, atomic mass 3 के साथ मिलता है। ट्रिटियम कहते हैं, ड्यूटेरियम कहते हैं और इसको हाइड्रोनियम कहते हैं, ठीक है ना। तो याद रखिएगा। अब यहाँ पे क्या होगा ना, इसमें ना हेवी हो जा रहा है, इसकी न्यूक्लियस हेवी होते चली जा रही है, ठीक है ना, इसलिए इसको हेवी Hydrogen कहते हैं और इसको ही यूज करते हैं हम लोग बम्बार्डमेंट्स के लिए, ठीक है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 11 पे, कह रहा है heavy water is that water जिसमें ऐसा क्या होता है वो देखते हैं। तो देखिए वो होता है in which isotopes takes place of hydrogen. बिल्कुल आइसोटोप्स का यूज करते हैं, आप ही देख लो अभी आइसोटोप्स ही तो है जिसमें same atomic number different atomic mass की बात करते हैं, ठीक है ना। ये क्वेश्चन 41 bpsc prelims 1996 में पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर 12 पूछ रहा है हेवी वाटर क्या है भाई, contains deuterium in place of hydrogen. बिल्कुल यहाँ पे क्या होगा, ड्यूटेरियम के केस में Hydrogen तो रहेगा, उसके एटॉमिक नंबर 1, इलेक्ट्रॉन 1 रहेगी, प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन, ये मास नंबर हो जाएगा 2। मास नंबर 2 हो जाने का मतलब क्या होता है, number of neutrons plus proton की बात करेंगे हम, ये 2 हो जाएगा, ठीक है ना।
बिल्कुल क्लियर होना चाहिए आपको ये चीज़ें, क्योंकि ये न्यूक्लियस की वेट की बात करते हैं, न्यूक्लियस में न्यूट्रॉन प्लस प्रोटॉन होता है ना, दोनों के मास का सम को हम लोग मास नंबर कहेंगे, ठीक है ना। अब आगे चलते हैं क्वेश्चन। इसको मैंने बहुत ही अच्छे तरीके से इस कंसेप्ट को मैंने एटॉमिक स्ट्रक्चर में पढ़ाया है चैप्टर 1 में, ठीक है ना। आप उसको देखो जा करके अगर आपको थोड़ा भी इसमें डाउट है तो। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर 13 पे। कह रहा है who among the following discover heavy water, इनमें से कौन है जो हेवी वाटर को डिस्कवर किए हैं, वो आपको HC यूरे हैं। HC Urey had discovered the heavy water, ठीक है ना। याद रखिएगा इनका फुल नेम जानते हैं हैरोल्ड क्लाइटन यूरे, एक अमेरिकन केमिस्ट थे जिन्होंने डिस्कवर किया ड्यूटेरियम का जिसको और हेवी वाटर का, कब, तो 1931 में, ठीक है ना। डेट नहीं भी याद रहे तो नेम याद होना चाहिए, ठीक है ना। He was awarded Nobel Prize in chemistry 1934 for this discovery. This is the most prominent most VVI question, आप समझ के चल सकते हो। क्यों? क्योंकि एक तो इनको नोबेल प्राइज भी मिला 1934 में, डिस्कवरी किया 1931 में, किसका, तो हेवी वाटर का as well as deuterium element का, ठीक है ना। या HC Urey, full name Harold Clayton Urey, ठीक है ना। चलते क्वेश्चन 14 पे, कहता है heavy water has molecular weight, कितनी मॉलिक्यूलर वेट होती है, तो उसकी मॉलिक्यूलर वेट 20 होती है, ठीक है ना। देखिए हेवी वाटर जो होता है ना उसका मॉलिक्यूलर वेट पूछ रहा है, तो जान लीजिए नॉर्मल जो H2O होता है ना उसका तो आपको पता है 2 प्लस O का 16, तो ये हो गया 18। बट जब हेवी वाटर आता है ना जहाँ, तो उस केस में क्या होता है ना, Hydrogen का वेट मॉलिक्यूलर वेट दोगुना हो जाता है, ठीक है ना। तो 4 प्लस 16 हो जाएगा, ये 20 हो जाएगा ओवरऑल, ठीक है। इस बात का ख्याल रखना है आपको, ठीक है ना। चलिए क्वेश्चन नंबर 15 कह रहा है consider the following statement, hard water is not suitable for, hard water को हम लोग कहाँ यूज नहीं कर सकते हैं, ठीक है ना। तो देखिए पीने के लिए नहीं कर सकते हैं, बिल्कुल नहीं कर सकते हैं। वॉशिंग क्लोथ्स विद सोप्स यहाँ भी नहीं कर सकते हैं, बॉयलर में भी यूज नहीं कर सकते हैं, और इरिगेटिंग क्रॉप्स में भी यूज नहीं कर सकते हैं क्योंकि ये डैमेज करेगा क्रॉप को। बॉयलर्स में धीरे धीरे वो जम जाएगा। वॉशिंग सोडा एंड सोप्स में बिल्कुल नहीं करेंगे, स्टेन छोड़ देगा, और ड्रिंकिंग के लिए हेल्थ के लिए नहीं सही होगा। तो option A B and C and D कहीं भी नहीं कर सकते हैं, तो ऑप्शन हमारा डी हो जाएगा, ठीक है ना, क्योंकि यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन पूछ रहा है। अब देखिए ये क्वेश्चन पूछा गया IAS prelims 2000 में, इसकी एक्सप्लेनेशन को अच्छे से देख लेते हैं। देखिए हार्ड वाटर को डिस्क्राइब किया गया हार्ड, क्यों? क्योंकि इसमें हाईली डिजॉल्व मिनरल्स पाए जाते हैं, खास करके स्पेशली सल्फेट्स पाया जाता है एंड क्लोराइड्स पाया जाता है। किसका? तो कैल्शियम एंड मैग्नीशियम का। याद रखिएगा हार्ड वाटर को हार्ड इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसमें कुछ डिजॉल्व मिनरल्स होते हैं, खास करके सल्फेट्स एंड क्लोराइड का, कैल्शियम एंड मैग्नीशियम, ठीक है ना, sulphates and chloride of calcium and magnesium, ठीक है ना। हार्ड वाटर जो होता है वो सॉल्टी होता है और इसको हम लोग पी नहीं सकते हैं, सॉल्टी होगा तो कैसे पी पाएंगे, ठीक है ना। अगर हम लोग इससे कपड़े धोएंगे ना तो बहुत ही दिक्कत होता है इसे धोने में, ठीक है ना, क्योंकि अब जब हार्ड वाटर यूज़ करेंगे, मिनरलाइज वाटर एक तरीके से, तो ये काफ़ी ज़्यादा सोप लेगा, मतलब साबुन बहुत चाहिए, और एक मेसी स्कम छोड़ेगा, मतलब क्या होता है झाग जो होता है ना, अजीब तरीके का झाग छोड़ेगा, ठीक है ना। तो इससे हम लोग ईजिली नहीं धो पाएंगे। अब हम लोग बात करें जब हम लोग हार्ड वाटर को बॉईल करते हैं ना अपने घर में या किसी इंडस्ट्री में, तो वो क्या करता है ना, अपने बेस पे कैल्शियम एंड मैग्नीशियम सॉल्ट को छोड़ देता है, ठीक है ना। अब ये क्या करता है, ये जो नीचे जो गाढ़ा रंग का मिलेगा ना आपको कैल्शियम और मैग्नीशियम का सॉल्ट, ये क्या करता है, एफिशिएंसी किसी भी बॉयलर का खराब कर देगा। मतलब मैं आपको बताता हूँ कैसे। मान लीजिए आपका ये बड़ा सा बॉयलर है, ठीक है ना, आप किसी थर्मल पावर स्टेशन पे हैं, यहाँ पे आपको बॉयल करना है। नॉर्मल वाटर तो ठीक है, उसमें तो स्टीम बन जा रहा है, स्टीम से स्टीमर यूज़ करके हम लोग टरबाइन पे फ्लो करा रहे हैं और टरबाइन रोटेट कर रहा है, हमें इलेक्ट्रिसिटी मिल रहा है, ठीक है ना, INV। लेकिन यहाँ क्या हो रहा है ना, जब हम लोग सॉल्ट वो हार्ड वाटर को ले रहे हैं, उसको हम लोग हीट कर रहे हैं, तो स्टीम तो निकल जा रहा है, स्टीम तो निकलेगा, वाटर है, बट यहाँ पे ना कुछ कैल्शियम एंड मैग्नीशियम का सॉल्ट जमा हो जाता है। धीरे धीरे करके ना ये पूरे के पूरे बॉयलर जो ग्लास होगा ना, बॉयलर जो ट्रे होगा, उसको वो ख़राब करेगा, कोरोड करेगा, ठीक है ना। तो इसीलिए हम लोग इसको यूज़ नहीं करते हैं, ठीक है ना, बेसिक यही है। चलिए, अब सॉल्ट है तो इसको इरिगेशन के लिए यूज कर नहीं सकते हैं, क्यों? क्योंकि इसकी सॉल्ट लेवल बढ़ जाएगी, ज़मीन को ख़राब कर देगा धीरे धीरे, ठीक है ना। चलिए, और एक चीज़ और समझ लीजिए, हार्ड वाटर जो होता है ना, वो जाइलम जो होता है ना, जाइलम क्या होता है कि वो क्या करता है, प्लांट के रूट से कंपोनेंट्स को, खासकर वाटर को लीव्स तक पहुंचाता है, तो उसको ब्लॉक कर देता है वो, ठीक है ना, इसलिए इसको भी नहीं यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 16 देखते हैं। 16 क्या कह रहा है, कहता है permanent hardness of water is due to, अगर कोई वाटर परमानेंट हार्ड हो गया है तो वो किस वजह से हो रहा है, तो यहाँ पे chlorides and sulphates of calcium and magnesium presence है, इसीलिए वो परमानेंट हार्डनेस शो कर रहा है, ठीक है ना। ये क्वेश्चन उत्तराखंड पीसीएस प्रीलिम्स 2005 में पूछा गया है, खासकर 40th BPSC prelims 1995 में पूछा गया है। अब क्वेश्चन नंबर 17 देख रहे हैं, कह रहा है पीएच वैल्यू फॉर वाटर, तो बिल्कुल ये 7 के बराबर होता है, पानी का तो पीएच 7 ही होगा, ठीक है ना, न्यूट्रल होता है। तो pH value of pure water is 7, pure water is neutral by nature, the solution with a pH, अगर पीएच की वैल्यू, पीएच स्केल ये होती है जो कि एसिडिक और बेसिसिटी नापती है, 7 को हम लोग स्केल के इस साइड रखते हैं, अगर 7 से कम हम लोग जा रहे हैं, इस साइड तरफ मूव कर रहे हैं, तो ये हो जाएगा एसिडिक, ठीक है ना, इधर मूव करते हैं तो बेसिक, ठीक है ना, ये मैक्सिमम 40 तक जाएगा, ठीक है ना, याद रखिएगा। अब आगे बढ़ते हैं, कहता है पीएच वैल्यू ऑफ वाटर क्या होगा, पीएच वैल्यू ऑफ वाटर तो बिल्कुल 7 होता है। फिर देखिए 66 bpsc में पूछा गया क्वेश्चन है, मतलब इतना बार बार पूछ रहा है, देखिए 19 में पूछा, फिर 20 में पूछा, क्या मजाक चल रहा है। और री एग्जाम का मतलब पेपर लीक करवाने के बाद भी पूछ रहा है वही, ठीक है ना। अब चलिए क्वेश्चन नंबर 19 समझते हैं। क्वेश्चन नंबर 19 कह रहा है which is the purest form of water, water का प्योरेस्ट फॉर्म कौन है, तो रेन वाटर होता है। याद रखिएगा tap water, sea water, distilled water purest form नहीं है, ठीक है ना। डिस्टिल्ड वाटर जो आप पीते हैं ना वो प्योरेस्ट फॉर्म नहीं है, ठीक है ना। इसमें क्या है कि रेन वाटर जो है प्योरेस्ट फॉर्म वाटर का, देखिए water on the surface of the earth is mixed with alkaline and acidic material that makes the water impure. याद रखिएगा जो भी सरफेस पे आ गया उसमें मिक्सचर हो जाता है किसका, तो अल्कलाइन और एसिडिक मटेरियल का, इसलिए वाटर इंप्योर हो जाता है। क्वेश्चन नंबर 20 कह रहा है water is a good solvent of ionic salt. Water जो होता है बहुत ही अच्छा सॉल्वेंट होता है आयनिक सॉल्ट का, ठीक है ना। ऐसा क्यों होता है, ठीक है ना, क्योंकि इसमें हाई डाइपोल मोमेंट्स होते हैं। डाइपोल मोमेंट्स कहने का क्या मतलब हुआ, इसके जो आयनिक क्रिस्टल मतलब आयनिक बॉन्ड्स है ना, जैसे H2 and O के बीच में जो बॉन्ड है ना वो डायपोल मोमेंट्स को शो करता है। कैसे वो मैं बताता हूँ आपको। देखिए क्वेश्चन IAS prelims 1994 में पूछा गया है, इसके एक्सप्लेनेशन पे चलते हैं, फिर मैं इसको एक्सप्लेन करता हूँ। देखिए वाटर जो होता है ना एक बहुत ही अच्छा सॉल्वेंट होता है, किसी भी चीज़ों को मिक्स कर सकता है आराम से, क्योंकि इसकी पोलैरिटी जो होती है ना वो डाइपोलर होती है। डाइपोलर का मतलब क्या हुआ, देखिए जैसे H2O, अगर इसमें मानिए डेल्टा निगेटिव है तो इसमें डेल्टा पॉजिटिव आएगा, तो मतलब बाइपोलरिज्म शो करता है, दोनों चार्ज यहाँ प्रेजेंट होता है, ठीक है ना। तो इस वजह से डाइपोल मोमेंट, देखिए डाइपोल मोमेंट क्या होता है मैं समझा ही देता हूँ आपको, फालतू क्यों। मान लीजिए एक चार्ज यहाँ पे है, एक चार्ज यहाँ पे है, Q1 Q2, ठीक है ना, इसके बीच का डिस्टेंस है D, दोनों सेम चार्ज है मान लेते हैं पहले, चलिए दोनों सेम चार्ज है। डाइपोल मोमेंट है ना एक वेक्टर क्वांटिटी है जिसका मतलब होता है product of charge Q into D, सीधी सी बात है, ठीक है ना, कूलम मीटर, इसी को कहते हैं डाइपोल मोमेंट। तो यहाँ पे क्या होता है ना, वाटर में इस तरीके का जो बॉन्ड बनता है तो एक पॉजिटिव निगेटिव चार्ज, तो दोनों के बीच में जो बॉन्ड रहता है ना वहाँ पे एक पोलैरिटी जनरेशन होता है, वहाँ पे एक डाइपोल मोमेंट का वो लगता है, फोर्स लगता है, ठीक है ना। तो इस वजह से क्या होता है, पानी ईजिली डिजोल्व कर पाता है पोलर कंपाउंड्स को, जो लाइक सेम उस टाइप के कंपाउंड्स हैं उसको, ठीक है ना। अच्छा, तो वाटर जो होता है ईजिली आयनिक साल्ट्स को डिजोल्व कर पाता है और साथ में ही डिफरेंट डिफरेंट कंपोनेंट्स आयंस को ब्रेक भी करता है, ठीक है ना। जैसे नमक को आप मिला दीजिए पानी में, आपको पता भी नहीं चलेगा जब तक आप उसको टेस्ट नहीं करोगे, ठीक है ना। Na+ और Cl- में ब्रेक करके उसमें मिक्स हो जाता है, पता भी नहीं चलता है कहाँ चला गया। चीनी को मिला दीजिए वैसे ही। अब चलिए क्वेश्चन नंबर 21 देखते हैं। 21 कह रहा है water can dissolve more substance than any other liquid. ऐसा क्यों होता है? क्योंकि ये डाइपोलर नेचर का है। डाइपोलर मतलब positive as well as negative. Question number 22 कह रहा है large quantities of drinking water is prepared from impure water. जो हम लोग पानी पीते हैं उसको गंदे वाटर से बनाया जाता है, इम्प्योर वाटर से, जिसमें बहुत सारी चीज़ें मिक्स होती हैं। तो वो किस प्रोसेस से होती है? डीसैलिनेशन प्रोसेस को कहते हैं, डीसैलिनेशन से, ठीक है ना। जैसे डीसैलिनेशन एक प्रोसेस होता है जिसके द्वारा उसमें जो मिनरल कंपोनेंट्स होते हैं ना सलाइन वाटर के, ठीक है ना, इसमें से सॉल्ट्स एंड मिनरल्स को हम रिमूव कर सकते हैं आराम से, ठीक है ना। बस याद रखिएगा। और एक चीज़ और याद रखिएगा कि सॉल्ट वाटर जो होता है वो डीसैलिनेटेड किया जाता है प्योर वाटर बनाने के लिए। ये ह्यूमन कंजम्पशन के लिए या इरिगेशन के लिए काफ़ी सूटेबल होता है, ठीक है ना। अगर हम लोग सी वाटर के डीसैलिनेशन करें तो काफ़ी जो इसमें वाटर बनेगा वो पोर्टेबल वाटर की तरह बनेगा और इसको हम लोग यूज़ कर सकते हैं इरिगेशन और इंडस्ट्री के लिए, ठीक है ना। चलिए क्वेश्चन नंबर 23 कह रहा है which gas is used in the purification of drinking water. तो ड्रिंकिंग वाटर को प्योर करने के लिए कौन सी गैस यूज करते हैं? तो बिल्कुल क्लोरीन गैस यूज करते हैं, ठीक है ना। क्लोरीन को यूज़ किया जाता है वाटर प्योरीफिकेशन के लिए, जैसे वाटर ट्रीटमेंट प्लांट्स में, जैसे आप जाइएगा ना जल बोर्ड में, जैसे दिल्ली में है तो दिल्ली जल बोर्ड, ठीक है ना, पटना जल बोर्ड जाइएगा तो वहाँ पे ना ये लोग क्लोरीन यूज़ करते हैं। क्लोरीन से वाटर डिसइनफेक्ट मतलब इन्फेक्टेंट जो है उसमें वो ख़त्म होता है और प्यूरिफिकेशन बहुत अच्छा होता है, ठीक है ना। ये एज ए डिसइनफेक्टेंट भी यूज़ करते हैं और ब्लीच की तरह भी यूज़ करते हैं, ठीक है ना। क्लोरीन को यूजुअली किल यूज़ करते हैं बैक्टीरिया मारने के लिए और अदर माइक्रोब्स जो उसमें होते हैं उसको मारने के लिए, ठीक है ना। और बेसिकली हम लोग क्लोरीन, आप जब जाइएगा ना स्विमिंग पूल में, वाटर पार्क में, तो वहाँ भी आप देखिएगा कि क्लोरीन का अवेलेबिलिटी काफ़ी मिलेगा आपको। अब कह रहा है question number 24, by which process the sea water can be converted into pure water. तो ऐसा कौन सा प्रोसेस है? तो इसको रिवर्स ऑस्मोसिस कहते हैं, ठीक है ना। देखिए मैं आपको समझाता हूँ। मान लीजिए आपके पास ये फ्लास्क है, ठीक है ना, इसमें पानी रखा है। रात में आप आएँ और छोटे छोटे किशमिश के टुकड़े इसमें डाल दिए, ठीक है ना, छोटे छोटे किशमिश के टुकड़े डाल दिए, ठीक है। आप सुबह आए ना तो किशमिश बड़े हो गए थे, ठीक है ना। इसको कहते हैं ऑस्मोसिस, मतलब पानी इसके अंदर चला गया, वाटर जो अंदर चला गया, मतलब हमेशा हाइयर पोटेंशियल से लोअर पोटेंशियल की तरफ मूव करेगा, ठीक है ना। रिवर्स ऑस्मोसिस क्या होता है, किस किस मीडियम से, तो सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन से, जैसे प्याज का छिलका होता है ना पतला पतला, तो उस मेम्ब्रेन से जो फिल्टर आउट करता है। रिवर्स में क्या हो जाएगा, उल्टा हो जाएगा, ये श्रिंक कर जाएगा, ये श्रिंक कर जाएगा किसमें, ठीक है ना। क्यों? क्योंकि इसमें अंदर का मटेरियल बाहर आ जाएगा, ठीक है ना। हमेशा याद रखिएगा हाइयर पोटेंशियल से लोअर पोटेंशियल की तरफ मूव करेगा, ठीक है। तो ये रिवर्स ऑस्मोसिस होता है, सी वाटर को कन्वर्ट करने प्योर वाटर में, तो रिवर्स ऑस्मोसिस का प्रोसेस यूज करते हैं, ठीक है ना। चलिए अब क्वेश्चन नंबर 25 कह रहा है the process use for transforming salty water into pure water, तो ये कौन सा होता है? तो बिल्कुल ये भी रिवर्स ऑस्मोसिस होता है, यूपीपीसीएस मेंस में पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर 26 कह रहा है बाय which process alum, ठीक है ना, क्लींस the muddy water, ठीक है ना, फिटकरी जिसको कहते हैं हम लोग, ये करता है कोआगुलेशन से। कैसे? देखिए इसको एल्यूमिनियम सल्फेट भी कहते हैं, ठीक है ना, Al2SO4, Al2SO4, इसी को एलम भी कहते हैं, ठीक है ना। अच्छा, इस फिटकरी की तरह होता है। अच्छा, कोआगुलेशन क्या प्रोसेस होता है ना, इसमें क्या होता है, जो भी कोलाइडल सॉल्यूशन में मान लीजिए मडी वाटर, उसमें सस्पेंडेड है पार्टिकल्स, तो थोड़े दिन आप इसमें एलम मिक्स कीजिएगा ना, तो आप थोड़ी देर बाद आएगा ना तो ये पार्टिकल्स नीचे सेटल्ड होंगे, कोआगुलेटेड नहीं होंगे, ठीक है ना। एक तरीके से इस प्रोसेस को कोआगुलेशन कहेंगे, ठीक है ना। यहाँ पे क्या होगा, जैसे हम लोग एलम को मिक्स करेंगे ना, एल्यूमिनियम सल्फेट को मिक्स करेंगे किसी भी वाटर में जो इम्प्योर है, डिस्टेबलाइज्ड है, ठीक है ना, वो फाइन पार्टिकल्स जो मैटर सस्पेंडेड है ना उस वाटर में, उसको धीरे धीरे सेटल कर देगा बेड पे, ठीक है ना। The settling down of suspended particles inside any fluid, inside any liquid is done by the process of coagulation. तो इस प्रोसेस ऑफ कोआगुलेशन कहते हैं, ठीक है ना। अब देखिए कोलाइड्स होंगे जिसके साइज बड़े हैं, 5 mm से लेकर 1 mm तक, तो जिस पार्टिकल के साइज 0.5 mm से बड़ा है ना, उसमें आराम से एलम वर्क करता है, ठीक है ना, याद कीजिएगा, याद रखिएगा। आपको क्वेश्चन नंबर 27 पूछ रहा है the gas used in the manufacture of vanaspati ghee from vanaspati oil. वनस्पति घी से को बनाने के लिए जो वनस्पति ऑयल यूज़ करते हैं उसमें कौन सा गैस यूज़ करते हैं। पहले हमारे पास वनस्पति ऑयल है, इससे वनस्पति घी को बनाना है तो कौन सा गैस यूज़ करते हैं। देखिए क्वेश्चन 60 से लेके 62वीं बीपीएससी प्रीलिम्स 2016 में पूछा गया है, यूपीपीसीएस 2013 में पूछा गया है, ठीक है ना। उसमें Hydrogen यूज़ करते हैं, इसका ख्याल रखिएगा, उसमें हम लोग Hydrogen यूज़ करते हैं, ठीक है ना। चलिए लास्ट क्वेश्चन 28 देखते हैं। 28 कह रहा है which one of the following catalyst is used in hydrogenation of vegetable oil. पहले तो एक चीज़ समझ लीजिए कैटलिस्ट होता क्या है। कैटलिस्ट एक ऐसा सब्सटेंस होता है, एक ऐसा एजेंट होता है ना जो आपको जो रेट ऑफ रिएक्शन को फास्ट और स्लो कर दे, ठीक है ना। तो यहाँ पूछ रहा है कि ऐसा कौन सा कैटलिस्ट यूज करते हैं हम लोग हाइड्रोजनेशन के लिए, किस चीज़ में, तो वेजिटेबल ऑयल्स के लिए, ठीक है ना। तो वो यूज करते हैं हम लोग निकल, ठीक है ना। अब एक बार हम लोग हाइड्रोजनेशन की प्रोसेस को समझ लेते हैं। देखिए Hydrogen गैस होता है ना, उसको यूज किया जाता है मैन्युफैक्चरिंग ऑफ वनस्पति घी बनाने में, ठीक है ना। वनस्पति ऑयल से वनस्पति घी बनाने में Hydrogen गैस को यूज करते हैं। अब हम लोग क्या करते हैं, Hydrogen गैस को पास करते हैं वेजिटेबल ऑयल के ऊपर से, ठीक है ना। किस प्रेशर रखते हैं, 8 से 10 एटमॉस्फेरिक प्रेशर, प्रेशर रखते हैं 8 से 10 एटमॉस्फेरिक प्रेशर। किसके प्रेजेंस में, तो निकल पाउडर के प्रेजेंस में, ठीक है ना। ये कैटलिस्ट की तरह वर्क करता है। टेम्परेचर रखते हैं 150 से 180 डिग्री सेल्सियस, ठीक है ना। ऑयल क्या होता है, वो चेंज करने लगता है वेजिटेबल घी में और सॉलिड फैट में, जिसको हम लोग वनस्पति घी कहते हैं, ठीक है ना। इसी प्रोसेस को हम लोग कहते हैं हाइड्रोजिनेशन, ठीक है ना। या कौन सा यूज कर रहे हैं, तो निकल पाउडर यूज कर रहे हैं, इस बात का ख्याल रखिएगा, ठीक है ना। इसको एज ए कैटलिस्ट यूज कर रहे हैं, ठीक है ना। चलिए हाइड्रोजनेशन एक प्रोसेस है in which unsaturated compounds combined with hydrogen in the presence of catalyst, that is nickel here, and in other suitable conditions are converted into saturated compounds, ठीक है ना। तो this is all about दूसरा सेकंड पोर्शन ये हो गया, ठीक है ना। तो इसी तरीके से हम लोग Non Metals में और धीरे धीरे करके सारा कंडीशन करते हैं। अगर आपको मेरा लेक्चर सच में अच्छा लग रहा है तो आप शेयर करो अपने फ्रेंड्स के साथ। फिजिक्स की पूरी कंप्लीट playlist पड़ी हुई है, उसको जाके देखो पूरी की पूरी। मैं बेट करता हूँ कि अगर फिजिक्स में कंसेप्ट अगर ख़राब होगा तो मैं उसको ठीक कर दूंगा, एब्सोल्युटली। मेरा बैकग्राउंड ही इंजीनियरिंग है, ठीक है ना, मैं आराम से उसको कर सकता हूँ और मैंने उसको किया भी। आप एक बार देख के आओ, अगर आपको ख़राब लगे तो फिर मेरे चैनल पर को रिपोर्ट कर देना, ठीक है ना। This is all about the second chapter. तो और आगे इसी तरीके से जल्दी जल्दी करते हैं। 7 चैप्टर हमारा हो गया, Hydrogen एंड इट्स कंपाउंड खत्म हो गया। अब आगे जो चैप्टर है उसको देख लेते हैं, ठीक है ना। नेक्स्ट है आपको sulphur, hydrogen, halogen, inert gases, ये भी मैं जल्दी जल्दी डाल दूंगा, ठीक है ना। You all are watching IAS simplified. Let's connect, let's simplify each topic, each day and each moment of the preparation.